हेलो स्टूडेंट्स, कल हमने किया था leibniz theorem. आज बेटा हम उस पर बेस्ड क्वेश्चन करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है उसका third part, x square a raise to power x. अब हमने जो leibniz theorem की थी उसमें हमने देखा था हमारे पास दो फंक्शन होंगे और दोनों फंक्शन किसके होंगे, एक्स के, जो आपको यहाँ पे विजिबल होगा। अब हमें किसको यू लेना है किसको वी लेना है ये आप कैसे डिसाइड करोगे? जिसको आप यू लोगे उसका nth derivative आप आराम से निकाल सको, उसको चूज़ करना। हाँ जी, यहाँ पे दोनों हमारे लिए ईजी थे निकालने, इसका भी nth derivative निकाल सकते हैं और इसका भी निकाल सकते हैं, लेकिन हम उसका निकाल लेंगे जिसका यू एन डायरेक्टली आ जाए। हाँ जी, इसका बेटा हमने with respect to x derivative किया है, फर्स्ट डेरिवेटिव आ गया, सेकंड डेरिवेटिव आ गया, सिमिलरली ऐसे ही कंटिन्यू करेंगे तो nth derivative आ गया। और यहाँ पे अगर हमारे पास वी दिया हुआ है, फर्स्ट डेरिवेटिव आ गया, सेकंड आ गया, थर्ड आ गया, अगर हम अप टू सॉन निकालेंगे अब सारे आगे क्या आएंगे, ज़ीरो आएंगे। अब हमारे पास सारी वैल्यूज़ आ गई है। हमने leibniz theorem बेटा कल यही की थी, ये उसकी स्टेटमेंट है। इसमें हम वैल्यू पुट कर देंगे, वैल्यू पुट करने के बाद हमारे पास जो कैंसिल होगा उसको कैंसिल कर देंगे। हाँ जी बेटा देखो यहाँ पे तीन ही टर्म आई है, वन टू थ्री, क्योंकि उसके बाद के जितने भी वी थे वो सब क्या थे, ज़ीरो थे। हाँ जी आगे देखते हैं बेटा, इसी का इलेवेंथ पार्ट है, x square e a raise to power x cos b x. अब यू किसको ले लेंगे जिसका एन डेरिवेटिव निकल सके, और हमने इसके लिए स्टैंडर्ड फार्मूलाज किए हुए हैं। यू एन लिखा बेटा, एन माइनस वन में क्या आ जाएगा, जहाँ जहाँ एन है वहाँ पे n minus one. Similarly u n minus two के लिए भी जहाँ जहाँ एन है उसको रिप्लेस कर देंगे with n minus two. Here is same function x square, first derivative, second derivative, third, आगे वाले सारे क्या बनेंगे, ज़ीरो। हाँ जी, यहाँ देखो क्या आएगा, leibniz theorem आ गई। leibniz theorem में वैल्यू पुट कर देंगे। जैसे ही वैल्यू पुट की हमारे पास फिर तीन आए हैं, क्योंकि आगे के सारे क्या हैं, ज़ीरो। टू से टू कैंसिल हुआ बेटा, जैसे ही कैंसिल हुआ हमें हमारा आंसर मिल गया है। सिमिलरली देखो अब यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन दिया है, y की वैल्यू दी है, हमें प्रूव करना है कि हमारे पास वाई एन इसके इक्वल आएगा। सिमिलरली बेटा वही स्टेप करने जो आपने अभी भी ऊपर किए हैं, y के लिए u बनाया, v बनाया, इसका n तक डेरिवेटिव किया, इसका थर्ड पे ही ज़ीरो बन गया, तो आगे निकालने की ज़रूरत नहीं है। leibniz theorem में वैल्यू पुट कर दिया इसकी, जैसे ही वैल्यू पुट की आगे हमारे पास ये टर्म आ गई है। अब बेटा ये वैल्यू पुट करने के बाद हम देखेंगे हमें वाई वन वाई टू चाहिए थे, टू प्रूव में था, तो वाई वन निकाला, वाई टू जो हमें nth दिया था यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, nth था वाई एन। हम क्या कर देंगे इसमें एक बार एन को वन पुट कर देंगे, एक बार टू पुट कर देंगे। करने के बाद हम फॉर्मूला जो हमें टू प्रूव में था उसकी राइट हैंड साइड में पुट करेंगे। These are constant, they will remain same.
हाँ जी वाई टू पुट किया वाई वन पुट किया वाई पुट कर दिया। करने के बाद बेटा सिंपल मैथ्स की कैलकुलेशन है। कट करने के बाद ये वैल्यू आएगी और ये आप देखोगे किसके इक्वल है वाई एन के। तो इसका मतलब हमने क्या प्रूव कर दिया है? Right hand side is equals to left hand side उसी को मिला के लिख दिया है। हाँ जी, इसी में बेटा एट्थ क्वेश्चन है। एट्थ क्वेश्चन देखो हमें क्या दिया है? E raise to power m sine inverse x और हमें प्रूव करने हैं दो पार्ट। फ़र्स्ट में बेटा देखो बिल्कुल सिंपल है वाई टू चाहिए वाई वन चाहिए वाई चाहिए। तो निकालेंगे, पहले फ़र्स्ट डेरिवेटिव किया इसका। ई रेस टू पावर में कुछ भी हो बेटा तो पहले तो एज इट इज़ रहेगा ई रेस टू पावर और जो पावर में है उसका डेरिवेटिव कर दिया। अब इसको मैं लिख सकती हूँ बेटा वापस वाई क्योंकि वाई की वैल्यू गिवन थी हमें देखो ऊपर। हमें वाई की वैल्यू गिवन थी, वो हमने यहाँ पे रख दी है। हाँ जी, रखने के बाद देखो बेटा स्क्वेयरिंग एंड क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर रहे हैं। करने के बाद इसको ऊपर ले गए स्क्वेयरिंग कर दी। ये आ गया बेटा, अब क्या करेंगे इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे। जैसे ही डिफ्रेंसिएशन किया, दोनों फ़ंक्शन किसके हैं? एक्स के। तो एक बार first as it is second का डिफ्रेंसिएशन और माइनस साइन ब्रैकेट के बाहर आया है। अंदर वाले की ब्रैकेट का डिफ्रेंसिएशन बाहर वाला एज इट इज़ सिमिलरली इधर कर दिया है। सब में हमें कॉमन दिख रहा है two y one two y one से डिवाइड कर दिया। ये फ़र्स्ट पार्ट बेटा प्रूव हो गया। अब सेकंड के लिए देखो हमें क्या चाहिए? N plus two n plus one n तो हम क्या यूज़ करेंगे? अब leibniz theorem यूज़ करेंगे। जैसे आपने पहले किया है, बिल्कुल सिमिलरली वैसे कर सकते हो और ना डायरेक्ट आप यहीं से निकाल सकते हो। हाँ जी leibniz theorem में पुट कर दिया बेटा, दो फ़ंक्शन है, दोनों किसके हैं? एक्स के हैं। तो करने के बाद हमारे पास वैल्यू आ गई है।